बात करेंगे softgel capsule के बारे में। आपने अधिकतर कैप्सूल्स के ऊपर लिखा हुआ देखा होगा कि सॉफ्ट जेल कैप्सूल है ये। तो ये सॉफ्ट जेल क्या होता है इसी को समझेंगे, तो वीडियो को आप पूरा देखें जिससे आपको संपूर्ण जानकारी मिल सके। शुरू करते हैं दोस्तों। softgel capsule मतलब ये होता है कि सॉफ्ट जेलेटिन, जेल लिखा है मतलब उसके अंदर जेल नहीं है, जेलेटिन होता है, ठीक है। कैप्सूल आपने देखे होंगे, एक हार्ड जेलेटिन होता है। हार्ड जेलेटिन आप खोल के देखते हैं उसमें से पाउडर निकल जाता है, तो उसे बोलते हैं हार्ड जेलेटिन। तो उसको तो आप खोल सकते हैं, दवाई निकल जाती है, पाउडर के फॉर्म में रहती है। एक और होता है दोस्तों सॉफ्ट जेलेटिन। पहले बात आती है कि सॉफ्ट जेलेटिन बनाने की ज़रूरत क्यों पड़ी, क्योंकि जो हार्ड जेलेटिन होता है वो हार्ड होता है, उसके अंदर सिर्फ और सिर्फ आप उसको दवा को पाउडर के फॉर्म में डाल सकते हो, उसमें आप लिक्विड नहीं डाल सकते। लिक्विड डालेंगे तो क्या होगा, पूरा का पूरा कैप्सूल डाइल्यूट हो जाएगा, घुल जाएगा। थोड़ा सा ही लिक्विड लगेगा तो वो घुल जाएगा, नरम हो जाएगा। तो सॉफ्ट का कोई मतलब नहीं है। तो इसलिए हार्ड जेलेटिन के अलावा सॉफ्ट जेलेटिन कैप्सूल्स भी आते हैं। ये क्यों आते हैं? क्योंकि कुछ दवाइयाँ, ज़रूरी नहीं है कि सारी दवाइयाँ पाउडर के फॉर्म में हों। कुछ दवाइयाँ ऑयल के फॉर्म में होती हैं, कुछ दवाइयाँ पेस्ट के फॉर्म में होती हैं, कुछ दवाइयाँ लिक्विड के फॉर्म में होती हैं। तो इन दवाइयों को फिल करने के लिए कैप्सूल चाहिए होता है। तो कैप्सूल भी एक प्रिपरेशन है। तो भाई आपने टैबलेट खाई तो वो घुल गई स्टमक में जाके, लेकिन कैप्सूल क्या है, एकदम से नहीं घुलता, वो नीचे जाके घुलेगा, क्योंकि जब वो खोल खुलेगा, उसका जेलेटिन घुलेगा, फिर उसकी दवा निकलेगी बाहर। तो कोई भी कैप्सूल उसका काम यही होता है कि उसके ऊपर एक प्रोटेक्टिव लेयर होती है, उसकी बोला सेल होती है। सेल काय की बनी होती है? जेलेटिन की। अभी यहाँ पे बात आती है नॉन वेज और वेज की। तो ज़रूरी नहीं है कि हर एक कैप्सूल जेलेटिन का बना हो, कुछ कैप्सूल सेल्यूलोज के ही बनते हैं। पुराने समय में आप दवाइयाँ खाते थे तो आपको पता नहीं चलता था कि ये नॉन वेज है। Veg Non Veg क्या होता है कि सेल्यूलोज अगर है, उसकी जो ऊपर की कवरिंग है कैप्सूल के ऊपर की, चाहे वो हार्ड हो चाहे वो सॉफ्ट हो, हार्ड आप छुएंगे तो दबेगा नहीं, सॉफ्ट गिलगिला सा लगता है जैसे आपने पुदीना हरा की गोली देखी होगी, ठीक है। तो सेल्यूलोज का है मतलब कि ये प्लांट से एक्सट्रैक्ट किया जाता है, प्लांट से प्राप्त किया जाता है, ये थोड़ा महंगा पड़ता है। जैनी लोग जो होते हैं वो यही ढूंढते हैं, बुरा मत मानना, जैनी लोग अगर कोई देख रहा है तो उसको बहुत मिर्ची लग जाती है कई लोग, ऐसा कोई बुरे मानने वाली बात नहीं है। लेकिन बात ये है, जैन पंडित ये लोग क्या करते हैं, ये देखते हैं कि सेल्यूलोज है नहीं है, अगर उनको जानकारी होती है, क्योंकि सेल्यूलोज पेड़ पौधों से प्राप्त किया जाता है और जेलेटिन एनिमल से प्राप्त किया जाता है। जेलेटिन आपकी और मेरी बॉडी में भी होता है, ये कोलेजन प्रोटीन से प्राप्त किया जाता है। सेल्यूलोज तो पेड़ पौधों से मिलता है, लेकिन जेलेटिन मछलियों से, मांस से, इनसे हड्डियों में से कोलेजन जो प्रोटीन होता है, कोलेजन क्या होता है, ये कनेक्टिव टिश्यू होता है। कोलेजन एक टन कनेक्टिव टिश्यू है जो कि हड्डी और मांस को जोड़ के रखता है। तो इसी कोलेजन से प्राप्त किया जाता है क्या, जेलेटिन। और ये जेलेटिन क्या होता है कि हमारी बॉडी के लिए सूटेबल होता है, क्योंकि ये एक बोलना चाहिए ऑर्गेनिक प्रोडक्ट है, ये कोई लैब में सिंथेसाइज नहीं किया गया।
तो सेलुलोज जहाँ पे महंगा पड़ रहा है, जेलेटिन सस्ता पड़ता है, इसलिए ज़्यादातर कंपनियां softgel capsule बनाती हैं या hard जेल कैप्सूल बनाती हैं। अभी बात आती है इसके एडवांटेज क्या हो सकते हैं और नुकसान क्या होते हैं, हार्ड क्यों नहीं बनाती हैं आजकल। मैंने आपको बता ही दिया, पाउडर फॉर्म में दवा है तो उसको आप हार्ड में भर सकते हो, ठीक है, डब्बी पैक कर दी, खा लिया। लिक्विड है, मल्टीविटामिन्स हैं, फिश ऑयल है, ये ऑयल वगैरह कैसे पैक करोगे आप हार्ड जेलेटिन में? इसलिए इसको कुछ हार्मोनल पिल्स होती हैं जो महिलाओं की आती हैं, उनको भी पैक किया जाता है इसी तरह के सॉफ्ट जेलेटिन में। जो गोली होती है बहुत नरम सी होती है, दबाने पर दब जाती है, तो वो सॉफ्ट जेलेटिन होता है, नरम होता है, ठीक है। वहीं बात की जाए हार्ड जेलेटिन थोड़ा सा महंगा पड़ता है, क्योंकि हार्ड जेलेटिन सॉरी सस्ता पड़ता है, क्योंकि इसको आप कहीं पे भी कमरे में बैठ के पैक कर सकते हो, दवा भरना हो पैक कर दो। लेकिन हार्ड जेलेटिन थोड़ा महंगा पड़ता है, क्योंकि इसके लिए पर्टिकुलर एक मशीन चाहिए, पर्टिकुलर एक प्लांट चाहिए, क्योंकि पूरा पैक होता है वो, तो वो थोड़ा महंगा भी पड़ता है उसकी पैकेजिंग, ठीक है। तो यही होता है सॉफ्ट जेलेटिन। मैंने आपको बता दिया सॉफ्ट जेलेटिन जानवरों से मिलता है। अगर आप खा रहे हो तो उस पर देखना, वहाँ पे Veg Non Veg का सिंबल होता है, रेड Veg Non Veg का होता है, अगर ग्रीन सिंबल है बॉक्स के अंदर बिंदी तो वो वेज कहलाता है। तो यही होता है दोस्तों soft gelatin capsule. अभी बात आती है इसके नुकसान क्या हो सकते हैं भाई, इसमें क्या तकलीफ हो सकती है। देखो भाई, फ़ायदा तो इतना है कि भाई आदमी लेगा तो उसको कोई तकलीफ नहीं, उसको ऐसा रगड़ नहीं खाएगा, लेने में आदमी को आसानी रहेगी, फटाक से अंदर चला जाता है। और there are so many benefits, इससे बायोबिलिटी भी बढ़ जाती है दवाई की, ठीक है ना। तो इतना कोई नुकसान नहीं है। नुकसान क्या है भाई, ये थोड़ी बहुत भी मॉइस्चर के अंदर ख़राब हो जाता है, आप इसको ज़्यादा अनसूटेबल एनवायरनमेंट में नहीं रख सकते, ठीक है ना, उसको एक पर्टिकुलर टेम्परेचर देना पड़ता है। तो यही इसकी कुछ खामियां हैं। तो दोस्तों ये होता है soft gelatin capsules. I think अब आप समझ गए होंगे, समझ में आए तो प्लीज़ लाइक करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ऐसा ही वीडियो और देखने के लिए। तो आप देख रहे थे Gyanear, मैं हूं शिवम और मैं मिलता हूं अगले वीडियो में दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।